Hello friends, welcome to my YouTube channel Sweet Moment. I am here with new part of Until Next Life. तो फ्रेंड्स, अंटिल नेक्स्ट लाइफ का पार्ट फोर्टीन मैंने आज ही शेयर किया था, तो आप लोग पार्ट फिफ्टीन देखने से पहले उसे देखना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स, लास्ट पार्ट मैंने आपको बताया था वांगजी युआंग एक एग्जीबिशन में गए थे, जहाँ पर एशियन चाइना के कल्चर के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन थी। वहाँ पर बहुत सारे ट्रेडिशनल क्लॉथ्स भी थे। पर जब वांग जी एक वेडिंग रोब देखता है तो वो देखकर उसे कुछ विजन्स दिखाई देने लगते हैं, इसलिए वो तुरंत विंग के पास हॉस्पिटल जाता है और उसे बताता है कि जब उसने उन वेडिंग रोब्स को देखा तो उसे विंग दिख रहा था, जिसने वो वेडिंग रोब्स पहने हुए थे और वो वांग जी की तरफ आ रहा था, पर हर जगह सिर्फ ब्लड था। इसके बाद एशियन टाइम की स्टोरी भी थी, जहाँ विंग अकेले अकेले अपने रूम में बोर हो रहा था, तभी उसका ब्रदर जियांग चेंग आके उसे एक बॉक्स देता है जो कि जेवोजुन ने दिया था। उस बॉक्स को देखने के बाद विंग एविल स्माइल करता है और कहता है, लान अर्गगा, अब मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ। तो गाइज पार्ट फोर्टीन ज़रूर देख लीजिएगा, वरना आप लोग को पार्ट फिफ्टीन समझने में प्रॉब्लम आएगी। आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। विंग उस बॉक्स में से वो सिल्वर रोब निकाल के पहन लेता है। इधर लंजा लाइब्रेरी में बुक रीड कर रहा था। वो ध्यान नहीं देता कि विंग लाइब्रेरी में एंटर हो रहा है। ऐसे भी लंजा ने सिर्फ लाइब्रेरी की की अपने हस्बैंड विंग को ही दी थी। विंग लाइब्रेरी में एंटर होता है और अपने हस्बैंड को वर्क करते हुए देखकर स्वीटली स्माइल करता है और कहता है, लान अर्गगा। अपने हस्बैंड की वॉइस सुनते ही लंजा अपना सर ऊपर उठाता है और विंग को वहाँ पर स्माइल करते हुए देखता है। विंग अपने न्यू रोब को लंजा को प्राउडली दिखाने लगता है। फिर वो लंजा के पास आता है और उसके फेस को अपने दोनों पाम्स में पकड़ लेता है और उससे पूछता है कि ये कैसा है। लंजा कहता है, बहुत ब्यूटीफुल। विंग पूछता है, मैं या ये रोब? विंग पूछता है, मैं या ये रोब? लंजा कहता है, तुमने इसे और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बना दिया है। सिर्फ तुम्हारा एग्जिस्टेंस किसी भी चीज़ को और भी ज़्यादा शाइनी बना देता है। फिर लंजा विंग को अपनी तरफ पुल करता है और उसके लिप्स पे एक सॉफ्ट किस करता है। फिर वो उससे पूछता है, विंग, जब तुम आंसर जानते हो तो फिर तुम सवाल क्यों पूछते हो? विंग कहता है, क्योंकि मुझे तुम्हारी वॉइस सुनना बहुत पसंद है। तुम्हारी वॉइस बहुत ज़्यादा डीप और यूनिक है। बाय द वे, ये तुम्हारे ब्रदर का गिफ्ट है। लंजा कहता है, हाँ, इसमें कोई डाउट नहीं है, मेरा ब्रदर मुझे बहुत अच्छे से जानते हैं। इसके बाद विंग वांगजी के ईयर्स के पास धीरे से बोलता है, मुझे बहुत ज़्यादा हॉट फील हो रहा है, क्या तुम मेरे क्लॉथ्स रिमूव करने में मेरी हेल्प करोगे? लंजा तुरंत वहाँ से उठता है और बिना कुछ कहे डोर के पास जाने लगता है। विंग सोचता है कि लंजा लाइब्रेरी के बाहर जा रहा है, इसलिए वो पाउट करने लगता है, पर लंजा तुरंत डोर को लॉक करके दोबारा विंग के पास आ जाता है। इसके बाद लंजा अपने वेस्ट बेल्ट को खोल देता है। विंग वहाँ के पास के टेबल पे बैठ जाता है और लंजा को देखने लगता है। तो इसके बाद विंग और लंजा अपना टाइम साथ में स्पेंड करते हैं। उन दोनों की इस वाइल्ड एक्टिविटी के बाद लंजा दोनों की बॉडी को रोप से कवर कर देता है। विंग लंजा के लैप में बैठा हुआ था। लंजा विंग से कहता है, विंग तुम्हें पता है तुम्हारे लव ने मुझे कितना ज़्यादा चेंज कर दिया है। पर विंग लंजा के हेयर से प्ले करते हुए कहता है, प्लीज़ मुझे कहीं ले चलो, सिर्फ हम दोनों और सिर्फ आज के लिए, मैं थोड़ा सा बोर हो रहा हूँ। विंग की बात सुन के लंजा को बहुत गिल्ट होता है कि उसने विंग को क्लाउड रिसेस में केज करके रखा है और ये उसका बहुत ही ज़्यादा क्रूअल एक्ट है। इसलिए लंजा कहता है, ठीक है चलो मैं तुम्हें ले चलता हूँ एक बहुत ही ब्यूटीफुल प्लेस पे। लंजा विंग को एक गार्डन में लेके आता है जहाँ पर बहुत सारे फ्लावर थे। उन फ्लावर्स को देखते हुए विंग अपना सर लंजा के शोल्डर पे रख देता है। लंजा को जैसे ही अपने शोल्डर पे विंग का सर फील होता है तो वो रिलैक्स हो जाता है और स्माइल करने लगता है। कुछ टाइम बाद वो विंग के दोनों हाथ पकड़ता है और उसे अपने फेस टू फेस करते हुए उससे कहता है, विंग बैड हस्बैंड होने के लिए I am sorry, but my love तुम्हें मुझ पे ट्रस्ट करने की ज़रूरत है। मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ वो तुम्हारे लिए ही कर रहा हूँ। विंग कहता है, लंजा ये बात कहने की दोबारा हिम्मत भी मत करना, मैं तुम्हें समझ सकता हूँ। हम दोनों दो डिफरेंट वर्ल्ड से हैं, मुझे फ्रीली रहना पसंद है और तुम्हें कामनेस और स्टेबिलिटी। लंजा कहता है, मुझे भी पसंद है। फिर वो अपना सर लोअर करते हुए विंग से कहता है, विंग मैंने अपने लाइफ के टू वीक्स फ्रीली तब स्पेंड किए थे जब तुम मेरे साथ थे। मुझे कभी भी मेरी लाइफ में कोई चॉइस नहीं दी गई, पर जब तुम मेरे पास वापस लौट के आ गए तब से मेरी लाइफ डिफरेंट है। अब मैं अपनी लाइफ को ओबे करता हूँ और तुम मुझे। इसका मतलब विंग क्यूटली स्माइल करते हुए कहता है, इसका मतलब तुम मुझसे बिलोंग करते हो। फिर विंग लंजा के फेस को कप करते हुए कहता है, हाउ क्यूट. लंजा पूछता है, मैं? विंग कहता है, हाँ तुम मेरे लिए इस वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा क्यूटेस्ट पर्सन हो। फिर वो फ्लावर की तरफ दौड़ के जाता है और बेबी की तरह इधर उधर घूमने और खेलने लगता है।
फिर वो शाउट करते हुए कहता है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है लंजा, I am very happy. लंजा को अपने सामने का ये सीन देख के ऐसा फील हो रहा था कि अभी उसका हार्ट एक्सप्लोड हो जाएगा, इसलिए वो भी विंग की तरफ रन करते हुए जाता है और उसे टाइटली हग कर लेता है। विंग का नॉटी माइंड यहाँ पे भी शांत नहीं रहता और वो लंजा की तरफ और ज़्यादा लीन होने लगता है, इसलिए दोनों उस गार्डन में फ्लोर पे गिर जाते हैं। फिर विंग लंजा के लिप्स पे सॉफ्टली किस करता है और गार्डन में से एक फ्लावर उठा के उसे लंजा के हेयर्स में लगा देता है और कहता है, इट्स अनफेयर, अब तुम मुझसे भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हो। लंजा कहता है, ये तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। फिर वो विंग की नोज़ पे किस करता है और कहता है, तुम बेबी की तरह हो, इस वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा प्योरेस्ट। फिर वो विंग की हार्ट बीट को काउंट करने लगता है और कुछ टाइम बाद वहाँ पे पीसफुली सो जाता है। कुछ टाइम बाद जब लंजा की नींद खुलती है तो वो अपने वार्म और सॉफ्ट पिलो को किस करके वहाँ पे बैठ जाता है। मिडनाइट का टाइम हो चुका था और फुल मून था। वो उस मून की ब्राइटनेस में विंग को देख रहा था जिसने अपने हाथ में दो फ्लावर के क्राउन पकड़े हुए थे। विंग कहता है, ग्रेटली मुझे अपना टाइम पास करने के लिए कुछ मिल गया जब मेरा लेजी हस्बैंड सो रहा था। और स्माइल करते हुए वो एक क्राउन को लंजा के सिर पे रख देता है। लंजा कहता है, ये बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल होगा ना, सॉरी मुझे पता ही नहीं चला कि मैं कब सो गया। विंग कहता है, ये बहुत ज़्यादा इंजॉयबल था तुम्हारी काम ब्रेथ को सुनना। बाय the way लंजा, ये कौन सा फ्लावर है? लंजा कहता है, बेगोइना। विंग कहता है, लंजा मैं एक दिन इस फ्लावर को अपने घर पे प्लांट करना चाहता हूँ। फिर वो अपने दोनों हाथ को वाइडली ओपन करते हुए कहता है, इतने सारे। पर लंजा कहता है, विंग ये मिस फॉर्चून का सिंबल है। विंग कहता है, लंजा ये उसके कलर पर डिपेंड करता है, मैं उस कलर को चूज़ करूँगा जिसका मतलब होता है लव। लंजा कहता है, आई होप एक दिन हम दोनों तुम्हारे गार्डन में एक साथ वॉक कर पाए। पर अपने टीयर्स को हाइड करने के लिए वो तुरंत अपने लिप्स को विंग के लिप्स के साथ ज्वाइन कर देता है और उसे किस करने लगता है और कहता है, I love you my only son. Wing भी कहता है, I love you too my galaxy. Friends, इस स्टोरी का नेक्स्ट पार्ट मैं आप लोगों के साथ कल शेयर करूँगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो like this video and subscribe my channel. Bye bye, take care.